नमस्कार, आप देख रहे हैं आपका अपना मोक्ष चैनल, जहां पर मैं प्रिया पांडे आप सभी का धर्म कर्म की वीडियो में एक बार फिर से स्वागत करती हूं। और आज की खास वीडियो में हम एक और ramayan से जुड़ी धार्मिक वीडियो लेकर हाजिर हुई हैं, जिसमें raja dashrath ki beti शांता की एक छोटी सी कहानी है जो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है ramayan में। चलिए आज उनके बारे में ही बात करते हैं। दोस्तों, वैसे तो ramayan के किरदारों का जब भी जिक्र होता है तो राजा दशरथ के चारों पुत्रों की ही बात होती है, लेकिन उनकी बेटी की नहीं। बहुत कम लोग ही जानते हैं कि उनकी एक बेटी भी थी जिनका नाम शांता था। चलिए आज हम उनके बारे में आपको बताते हैं। दोस्तों, देवी शांता का जिक्र balmiki ramayan के बालकांड में किया गया है। विष्णु पुराण में इन्हें राजा दशरथ और महारानी कौशल्या की पुत्री बताया गया है। विष्णु पुराण में देवी शांता से जुड़े एक प्रसंग का काफी ज्यादा वर्णन किया गया है, जिसके बारे में आज मैं आपको यहाँ बता रही हूँ। विष्णु पुराण के एक प्रसंग के मुताबिक एक बार रानी कौशल्या की बहन रानी वर्षिणी अयोध्या पहुंची। वर्षिणी अंगदेश के राजा सोमपाद की पत्नी थी। हालांकि विवाह के लंबे समय के बाद उन्हें कोई संतान नहीं हुई। देवी शांता को देखकर रानी वर्षिणी की ममता जाग उठी, लेकिन अगले ही पल संतान न होने की बात याद कर वो काफी दुखी हो गई। रानी वर्षिणी के चेहरे पर दुख के भाव देखकर राजा दशरथ ने मासूसी की वजह पूछी। रानी वर्षिणी ने कहा, काश मेरे पास भी शांता जैसी बेटी होती तो मैं भी खुश होती, मैं भी मुस्कुराती। संतान की चाहत में रानी वर्षिणी ने शांता को गोद लेने की बात राजा दशरथ से कह दी। रानी वर्षिणी की व्यथा को देखकर राजा दशरथ ने अपनी बेटी शांता को गोद देने का वचन दे दिया। इस तरह महाराजा की बेटी शांता अंगदेश की राजकुमारी बन गई। देवी शांता का लालन पालन उनकी मौसी ने किया। जिस तरह रामलीला में महारानी कौशल्या की बहन का जिक्र नहीं किया जाता है, उसी तरह देवी शांता के बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं। देवी शांता सुंदर होने के साथ वेद कला और शिल्प की ज्ञानी थी। देवी शांता के विवाह का प्रसंग भी व्यक्त किया गया है। एक बार की बात है जब रोमपद के राज्य में सूखे के हालात बन गए। हालात धीरे धीरे और बिगड़ने लगे। अकाल की स्थिति बनने पर राजा रोमपद ने ringhi rishi श्रृंगी को आमंत्रित किया और समस्या का हल पूछा। ऋषि श्रृंगी ने यज्ञ कराने की बात कही। पूरे विधि विधान के साथ यज्ञ कराया गया। राज्य में बारिश हुई और सभी के चेहरे खिल गए। देश की समस्या का समाधान करने पर राजा सोमपाद ने बेटी शांता का विवाह ऋषि श्रृंगी के साथ कर दिया।
कहा जाता है कि ऋषि श्रृंग महान मुनि थे। वो जहां रहते थे वहां शांति और समृद्धि बनी रहती थी। जहां कदम रखते थे वहां हरियाली रहती थी। बेटी को गोद देने के बाद राजा दशरथ को कोई संतान नहीं हुई। राजा दशरथ काफी परेशान रहने लगे। तब उन्होंने अपनी समस्या ऋषि वशिष्ठ को बताई। ऋषि वशिष्ठ ने दशरथ श्रृंगी ऋषि से पुत्र कामेष्टि यज्ञ करवाने की सलाह दी। श्रृंगी ऋषि का नाम सुनकर उन्हें अपनी बेटी की याद आई। वे श्रृंगी ऋषि के पास पहुंचे और यज्ञ कराने की बात कही। इस पर श्रृंगी ऋषि का कहना था कि जो भी ये यज्ञ कराएगा उसके सारे पुण्य नगण्य हो जाएंगे, उसकी तपस्या का सारा प्रताप खत्म हो जाएगा। उन्होंने शांता से कहा, अगर मैंने यज्ञ कराया तो तुम्हें जंगल में रहना पड़ेगा। यह सुनकर देवी शांता ने उन्हें मनाया और कहा, मैं यह सब कुछ सह लूंगी, आप मेरे माता पिता के लिए यह यज्ञ करा दीजिए। इस तरह देवी शांता ने उन्हें यज्ञ के लिए राजी किया। श्रृंगी ऋषि ने राजा दशरथ को संतान की प्राप्ति के लिए यज्ञ किया। यज्ञ सफल हुआ और राजा दशरथ के चार पुत्रों राम, भरत और जुड़वा लक्ष्मण और शत्रुघ्न का जन्म हुआ। इस तरह देवी शांता ने राजा दशरथ के पुत्रों के लिए त्याग किया। तो दोस्तों, ये है शांता की कहानी जो कि ramayan काल से जुड़ी हुई है। कैसी लगी आपको कमेंट करके जरूर बताइएगा।